के पास इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट है अगर आप चाहते हैं कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एकाउंट को यूपी आई के साथ लिंक करके वो भी पेटियम में हम उसको लिंक कर सके तो आज किस वीडियो को आप देखते रहें क्योंकि इस वीडियो म मैं आपको complete जनकारी देने वाला हूं कैसे link किया जाता है और कैसे money transfer किया जाता है ये भी मैं आपको बताने वाला हूं तो यहाँ पे link करने के लिए आपको ATM card चाहिए India post payment bank अगर आप अपना इंडिया post payment bank का नहीं जानते हैं निकालने के लिए कैसे ATM यानि की virtual debit card को निकाला जाता है उसका link मैं आपको नीचे description में दे दूँगा उस video को देखे आप जो है अपना virtual debit card निकाल सकते हैं उसी के साहिता से आप जो है यहाँ पे link कर सकते हैं अपने UPI के साथ ATM में तो सबसे प कुछ इस तरह का interface आ जाता है के बाद यहाँ पर देखिए setting का एक option है तो यहाँ पर आपको किलिक करना होगा तो किलिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है add another bank account तो यहाँ पर आपको इस जिगा किलिक कर देना है पलास वाइल हाकन पे कुछ इस तरह बैका interface देखने को मिलता है तो यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारा यहाँ पर बैंक की मिल जाएगा तो आप जो भी जिस भी को लिंक करना चाहते हैं वह बैंक कि यहाँ पर आप सलक करेंगे तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक त तो यहां पर हम इसको click कर देंगे तो जैसे ही यहां पर click करेंगे यहां पर देखिए बैंक की ईज आण लिंकएड सक्शेसफूल हो चुका है तो आप यहां पर अग्धी कुछ इस तरह से हहां पर आप को को जो है अब यहां पर देखिया लास्ट छे आंक आपको एटियम वर्चुल डेविट कार्ट का यहां पर आपको इंटर करना पड़ेगा आद एक्स फैरी और वैलीडिटी यहां पर आपको डालना है उसके बाद यह डालने के बाद आप यहां पर प्रोसीड पे क्लिक कर दे एंगे तो फिर से कंफररमेशन के लिए जो आप यूपय पीं दे रहें वही आपको दे रहा ना है उसके बाद यहां पर रायट पर देख सकते हैं आपका जो है यह पन हैच्बिन सेट सक्सेश्पूल हो चुका है उसके बाद यहां पश्ले मैं नियोग्ट कम धेंगे और जो भी पीन आप यहां पे इंटर की है वही आपको यहां पे डाल देना है उसके बाद राइट वाले निशान पे किलिक कर देना है उसके बाद यहां पे आपको बाइलेंस दिखा दिया जाएगा कि आपका इतना बाइलेंस है इंडिया पोस्ट पेमेट बेंक के एकाउंट का तो दोस्तों यहां पे अगर आप पहले से अगर आप ATM फोन पे चाहे कोई भी UPI एप्स यूज़ कर रहे हैं तो यहां पे आपको पीन बनाना नहीं पड़ेगा वही पीन आपका काम हो जागा और यहां पे जो आप उस पीन को चेंज कर सकते हैं ठीक है तो चलिए हम यहां पे आपको जो है पैसा टांसफर करने के लिए आप यहां पे बैंक नमर देंगे उसके बाद FSC कोड देंगे तो यहां पे प्रोसीड पे किलिक कर देंगे आपको कंफर्मेशन के लिए आपको एकांट नमर देना परेगा उसके बाद आप कंफर्ण पे किलिक कर देंगे तो चल कटाना चाहते हैं वो आप यहां पर select कर लेंगे तो जैसे कि अभी हम Statebank से नहीं भेजना चाहते हैं इसमें payment balance नहीं है तो यहां पर हम इंडिया post payment bank लिएक से भेजना चाहते हैं तो यहां पर हम click कर देंगे click करने के बाद एंडिया पर देखें इंडिया पोस्ट payment पे किलिक कर देंगे तो पे पे किलिक करने के बाद यहां पे फिर यहां पे इंटर कर लेंगे उसके बाद राइट वाले निशान पे क्लिक कर देंगे किलिक करने के बाद आप यहां पे देख सकते हैं कि मेरा सक्सेश फुल पेमेंट हो गया है तो आप इसी तरह किसे जो है तो यहां पर आप share भी कर सकते हैं किसे को भी